क्रिशी निर्याद के चेत्र में इस बार भारत नया रिकॉर्ड बना सकता है उम्मीद है कि चालू वित वर्ष में क्रिशी एक्सपोर्ट पचास अरब डॉलर के स्तर को पार कर जाएगा वही चावल के निर्याद में भी जबर दस्त बड़ोतरी देखने को मिल रही है चावल का निर्याद बढ़ने से दस राज्यों की किसानों को फायदा हो रहा है वानिज्य मंतराले ने गुरुवार को इस संबंध में जानकारी दी मंतराले ने कहा कि समुद्री और बागवानी उत्पादों सहीत देश की क्रिशी उत्पादों का निर्याद अप्रेल से नवंबर 2021 के दोरान 23.21 प्रतीशत बढ़कर 31.05 अरब डॉलर हो गया है मंतराले ने कहा है कि चालू वित्वर्ष में क्रिशी निर्याद पहली बार 50 अरब डॉलर के स्तर को लांग सकता है निर्याद को बढ़ावा देने के लिए मंतराले ने COVID-19 महमारी के चालू दौर में भी कई कदम उठाए है मंतराले का कहना है कि इन पहल के कारण ही भारत वेश्विक मांग की पूर्ती कर पाया और इस से क्रिशी निर्याद को गती भी मिली मंद्राले ने कहा है कि मौझूदा व्रीदी स्तर को देखते वे भारत का क्रिशी निरियात पहली बार पचास अरब डॉलर के आंकडे को पार कर सकता है जो इतिहास का सरवादिक स्तर होगा इसमें कहा गया है कि चावल निरियात इस साल 2.2 करोड़ टन हो सकता है गैर बासमती चावल, गेहूं, चीनी तथा अन्य अनाज की व्रीदी भी अब तक काफी बहतर है इन उत्पादू का निरियात बढ़ने से पंजाब, हरियाना, उत्तर प्रदेश, बिहार, पच्चिम बं निरियात भी पहली बार 8 अरब डॉलर के स्तर को पार कर सकता है और मसालो का निरियात 4.8 अरब डॉलर के रिकॉर्ड स्तर पर पहुँच सकता है फिर से आगया है कोरोना, घर पर रहने में ही है सब की भलाई, अब आपको मेडिकल स्टोर पर लंबी लाइन में नहीं लगना, बिग ब्लिस लेकर आएगा, दस मिनट में आपके घर पर दवाई, बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान